जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज का जो रिएक्शन वीडियो लेके आया हूँ वो yati narsinghanand saraswati जो जूना अखाड़े के हैं उनके ऊपर है और इनका इंटरव्यू है ये बेसिकली। तो इस पर मैं अपना रिएक्शन दूंगा। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अपनी राय अपने सजेशन कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
जितनी भी बड़ी मस्जिदें हैं उनकी खुदाई करके देख लो, उनके नीचे मंदिर ही निकलने हैं। सबसे बड़ी मस्जिद इनकी है वो मोहम्मद की मस्जिद है जो आ, makka में है, जिसे पहले काबा बोलते हैं, जिसे काबा बोलते हैं।
अच्छा,
आप उसकी खुदाई करके देख लो, उसके अंदर हिंदुओं के देवी देवता निकलेंगे। वो मंदिर हिंदुओं का शिव मंदिर था, उसमें तीन सौ पैंसठ अलग अलग मूर्तियाँ, तीन सौ साठ मूर्तियाँ थीं अलग अलग। वहाँ हमारी त्रिदेवियों की पूजा होती थी। उन महादेव पर वो लोग वजू, वजू का मतलब है वहाँ पे कुल्ला भी करते थे, हाथ भी धोते थे, पैर भी धोते थे। वो हमारे महादेव को इस काम के लिए प्रयोग करते थे। फव्वारों में और शिवलिंग में बहुत अंतर होता है।
बेसिकली क्या होता है कि जब किसी के भी आस्था का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, किसी के भी गॉड भगवान का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। हम बिल्कुल भी नहीं उड़ाते हैं किसी के भी भगवान का मजाक, लेकिन सच को जानना भी ज़रूरी है। साथ के साथ में ये है कि दूसरे के जो रिलीजियस जो उनकी वर्शिप प्लेस है उसको दूषित करना जो है वो एक मानवता के खिलाफ है। मुझे लगता है कि ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए।
ठोस पत्थर के फव्वारे नहीं होते। इन मूर्खों को ये पता ही नहीं है। मंदिर का बनना प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है कि आप मंदिरों को बना के बचाओगे कैसे। आज आप Gyanvapi को ले लो, जैसे मुस्लिम आबादी बढ़ेगी वो फिर ले लेंगे। देखिए हमारा धर्म कहता है अश्वम नियव गजम नियव व्याघ्रम नियव च नियव च अजापुत्रम बलिम ददिया दैवो दुर्बल घातका। हमें अपने बच्चों को भेड़ का बच्चा नहीं बनाना है, हमें अपने बच्चों को शेर बनाना है। अगर शेर बनाओगे तो तुम्हारे बच्चों की बलि नहीं चढ़ेगी, और अगर तुमने अपने बच्चों को भेड़ बनाया तो वो दूसरों के खाने के काम आएंगे।
नमस्कार, मैं हूं ऋषभ अवस्थी और आप देख रहे हैं ओ न्यूज़ हिंदी। जूना अखाड़े के महामंडलेश्वर yati narsinghanand saraswati महाराज हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले महाराज जी, ओ न्यूज़ हिंदी के चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत साधुवाद। हर हर महादेव।
ये बताइएगा कि आप लगातार जो है हर हर महादेव के नारे भी लगाते हैं और माता की जो है गुणगान भी हमेशा ही चैनल के माध्यम से भी हम भी सुनवाते हैं, आप लोग भी दिखाते हैं। ये जब काशी की बात आई तो शुरुआत ही श्रृंगार गौरी से होती है और महादेव प्रकट होते हैं, तो आप लोग जो है क्या राय है आपकी इस पूरे मुद्दे पर?
देखिए काशी में जो सबके सामने ये सत्य आया है, ये इस्लाम का असली सत्य है। वो दूसरों के मंदिरों को तोड़ते हैं, दूसरों के मठों को तोड़ते हैं, दूसरों के पूजा स्थलों को तोड़ते हैं। वो तो रोज कसम खाते हैं, पांच बार नमाज जो पढ़ते हैं उसमें यही तो कसम खाते हैं बार बार कि वो अल्लाह जिसका रसूल मोहम्मद है, उसके अलावा किसी को भी हम यहाँ छोड़ेंगे नहीं।
ये सुनना बहुत ज़रूरी है।
तो ये हम लोग समझे नहीं। हमारे जो सबसे बड़े देवता हैं जिनकी पूजा योगेश्वर श्री कृष्ण ने की, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ने की, हमारे बाबा परशुराम जी ने की जिनकी पूजा, उन महादेव पर वो लोग वजू, वजू का मतलब है वहाँ पे कुल्ला भी करते थे, हाथ भी धोते थे, पैर भी धोते थे। वो हमारे महादेव को इस काम के लिए प्रयोग करते थे। और ये कोई पहला पहला मामला नहीं है।
गजनी का एक राक्षस था जिसका नाम था महमूद, गजनी वाला महमूद। उसने सोमनाथ का मंदिर तोड़ा था, तो वो सोमनाथ के शिवलिंग को ले गया था। तो गजनी में जो मस्जिद है उसने उसकी सीढ़ियों में उस हमारे शिवलिंग को लगा दिया था। आज भी गजनी के जाहिल लुटेरे वहाँ अपने पैर पहुँचते हैं उस जगह। तो इनका तो काम ही है दूसरों की पूजा स्थलों को तोड़ना, दूसरों के भगवान का जो भी अपमान कर सके करना। ये इनका मजहब इन्हें यही सिखाता है। तो इसमें कोई नई बात नहीं है, सभी को पता था Gyanvapi में ये हो रहा है। Gyanvapi मंदिर है, Gyanvapi कुएं का नाम है, Gyanvapi मंदिर है, सारे हिंदू जानते हैं। लेकिन अब सच सामने आया दुनिया के सामने। तो चलिए, हो सकता है जो लोग ना मानते हो मानने लगे।
एक नंदी महाराज जो हैं उनको कहा जाता है कि वो सबसे बड़ा सबूत है, वहाँ पर साढ़े तीन सौ साल की प्रतीक्षा कर रहे थे, ऐसा कुछ आप मानते हैं?
देखिए, नंदी तो जब तक नंदी तो प्रतीक्षा करते ही रहेंगे। तो ये तो सब, ये केवल नंदी की बात नहीं है, जितनी भी बड़ी मस्जिदें हैं उनकी खुदाई करके देख लो, उनके नीचे मंदिर ही निकलने हैं। सबसे बड़ी मस्जिद इनकी है वो मोहम्मद की मस्जिद है जो आ, makka में है, जिसे पहले काबा बोलते हैं, जिसे काबा बोलते हैं। आप उसकी खुदाई करके देख लो, उसके अंदर हिंदुओं के देवी देवता निकलेंगे।
Makka Madina में भी
makka में, makka में, मदीना तो छोड़ो, makka में, makka में भी जो है हिंदुओं का वो मंदिर हिंदुओं का शिव मंदिर था। उसमें तीन सौ पैंसठ अलग अलग मूर्तियां, तीन सौ साठ मूर्तियां थी अलग अलग। वहां हमारी त्रिदेवियों की पूजा होती थी, ठीक है ना। तो वो मोहम्मद ने वो मंदिर तोड़ा, वहां का शिवलिंग नहीं तोड़ा, जिसे ये बोलते हैं संगे अस्वद, वो हमारा शिवलिंग ही तो है। तो इनकी संस्कृति है कि दूसरों के मंदिरों को तोड़ना, मठों को तोड़ना, औरतों को लूटना, उनके साथ बलात्कार करना, मंडियों में बेचना और दूसरे लोगों का कत्ल करके उनकी संपत्ति को कब्जा लेना। तो ये काम ये करते रहे, ये लुटेरे करते रहे।
महाराज जी, जैसे आप कह रहे हैं कि हर जगह इन्होंने जो कब्जा करके वहाँ पर शिवलिंग के ऊपर मंदिर बनाया हुआ और शिवलिंग कब्जा किया हुआ था, वो कह रहे हैं कि ये शिवलिंग तो है ही नहीं, वजू खाने में हमेशा हमारे यहाँ फव्वारा होता है, ये कोई महादेव नहीं है, ये सिर्फ फव्वारा है।
देखिए, इतने झूठे लोग दुनिया में कहीं मिलेंगे नहीं। ये मतलब ये मतलब ये आदतन झूठे हैं। झूठ बोलना इनके जीवन की शैली में है। फव्वारों में और शिवलिंग में बहुत अंतर होता है। ठोस पत्थर के फव्वारे नहीं होते। इन मूर्खों को ये पता ही नहीं है। तो इनकी बातों पर कि वो
ये पॉइंट यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ठोस पत्थर कभी भी फवारे नहीं होते,
वो ये कह रहे थे, उस पर चर्चा करना भी मैं अपना टाइम वेस्ट समझता हूँ।
और वो भी इस इस शेप में, तो इस शेप में फवारे नहीं होते।
वो वो तर्क नहीं है उनके पास, उनके पास केवल कुतर्क है, कुतर्क है और तलवारें हैं। आज भारत में बढ़ती हुई उनकी जनसंख्या है, जिस दिन उनकी जनसंख्या बढ़ जाएगी उनकी सारी बातें सच हो जाएंगी। वो तर्क, इस्लाम किसी तर्क पर थोड़ी चलता है। इस्लाम केवल गंदगी पर, बदतमीजी पर और दूसरों के कत्लो गारत पर चलता है। इस्लाम का कोई तर्क नहीं होता।
असदुद्दीन ओवैसी जो हैं वो अपने आप को सबसे बड़ा मसीहा मानते हैं मुसलमानों के लिए। उनका कहना है कि एक तो बाबरी मस्जिद आपने हमारी शहीद कर दी थी, दूसरी Gyanvapi नहीं होने देंगे और कयामत तक Gyanvapi masjid थी मस्जिद ही रहेगी। उनको क्या संदेश देंगे?
देखिए, जो आप सच पूछना चाहते हैं कि झूठ पूछना चाहते हैं?
सच ही जानना चाहिए पूरी।
अगर आप सच जानना चाहते हैं तो हिंदुस्तान में जो अयोध्या में मंदिर बनना, उसका भी कोई भविष्य नहीं है। दो हज़ार उनतीस में भारत का प्रधानमंत्री मुसलमान बन जाएगा। एक बार भारत का प्रधानमंत्री मुसलमान बना तो जितने मंदिर है वो सारे टूटने हैं। आप कहीं भी मंदिर बना लो, मंदिर का बनना प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है कि आप मंदिरों को बना के बचाओगे कैसे। आज आप Gyanvapi को ले लो, जैसे मुस्लिम आबादी बढ़ेगी वो फिर ले लेंगे, इसमें क्या फर्क पड़ने वाला है।
अब जो लगातार एक के बाद एक आवाज़ उठ रही है, अयोध्या के बाद काशी की हुई, मथुरा की भी बातचीत चल रही है, अब दो हज़ार उनतीस में प्रधानमंत्री कैसे बन जाएगा? आप कई बार जैसे कहते हैं, कई बार मंचों से भी कह चुके हैं, तो दो हज़ार उनतीस में आप मतलब बता रहे हैं तो कैसे बन जाएगा प्रधानमंत्री?
देखिए, अब तक का आंकड़ा यह है कि दस साल से छोटे बच्चे साठ परसेंट मुसलमानों में हैं, साठ परसेंट दस साल से छोटे बच्चे मुसलमानों में हैं और चालीस परसेंट में बाकी सब हैं। और आज जो आंकड़े अब आ रहे हैं, अगर एक किसी शहर में हजार बच्चे रोज पैदा होते हैं, उस शहर में जिसकी आबादी में मुसलमान केवल बीस या पच्चीस परसेंट है, उसमें यदि हजार बच्चे पैदा होते हैं तो उसमें आठ सौ से ज़्यादा बच्चे मुसलमानों के होते हैं। बाकी सब सारे कौमों के बच्चे सबके मिला के, जिसमें हिंदू भी होते हैं, ईसाई भी होते हैं, सिख भी होते हैं, जिसको भी आप समझते हो, वो डेढ़ सौ के आसपास होते हैं बस। तो उनका जनसंख्या का रेट इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है रेशो, वहाँ कोई टिकने वाला नहीं है। देश इस्लामिक होना ही होना है। आप सच्चाई को मानो या मत मानो, ये आपकी मर्जी है।
जो असदुद्दीन ओवैसी है उसके बयान से आप मतलब बच बच रहे हैं क्या? उन, उनके बयान पर रिप्लाई नहीं देना चाहते?
नहीं, क्यों नहीं रिप्लाई देना चाहता? अवश्य असदुद्दीन से बिल्कुल सच कह रहा, मुझे पता है वो सच बोल रहा है, मुझे पता है वो सच बोल रहा है। कितने दिन अयोध्या का मुकदमा लड़ा गया, अभी ये मुकदमा शुरू होगा। पहले ये मुकदमा कहाँ जाएगा?
निचली अदालत
निचली अदालत, उसके बाद हाई कोर्ट में, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में, फिर पुनर्विचार याचिका लगेगी। कितने साल? कम से कम चालीस साल। चालीस साल में हिंदुओं का निशान नहीं रहेगा यहाँ पे।
तो पहले से ही आप अंदाज़ा लगा ले रहे हैं सब चीज़ें।
आदमी के अंदर दिमाग होता है,
पाँच सौ साल चला था जो राम मंदिर का केस, तो पाँच सौ साल में सस्टेन हो पाया तो इसलिए वो चला। अब अगला कुछ होगा, जनसंख्या तो बढ़ रही है ना,
वो भविष्य को देख सकता है।
ब्रीडिंग हो रही है, ब्रीडिंग।
जानवर में ये खूबी नहीं होती, लेकिन जो लोग आने वाले भविष्य को नहीं देख पाते, उन आदमी उन्हें भी आप आदमी मत मानो, उन्हें भी आप जानवर ही मानो। खुली आंखों से भारत का भविष्य हर आदमी को दिखाई दे रहा है कि देश इस्लामिक होने जा रहा है। आप लोग नहीं मानते, आपकी इच्छा।
अंत में एक संदेश चाहूँगा कि जो हिंदू समाज, जो तमाम लोग आपको देखते हैं, उनके लिए क्या मैसेज देंगे, ऐसे समय में क्या उनको करना चाहिए?
ये मैसेज जरूर सुनना।
उन्हें अपने परिवारों को मजबूत करना चाहिए, उन्हें ताकतवर बनना चाहिए, ज़्यादा बच्चे पैदा करने चाहिए और बच्चों को अपने घर को परिवार की रक्षा के लायक बनाना चाहिए। उन्हें देखिए, हमारा धर्म कहता है अश्वम नियव गजम नियव व्याघ्रम नियव च नियव च अजापुत्रम बलिम ददियात दैवो दुर्बल घातका।
अरे घोड़ों की नहीं होती, हाथियों की नहीं होती, और शेरों की तो कदापि कदापि नहीं होती। केवल कमजोर बकरों की संतानों की बलि दी जाती है, क्योंकि दैव अर्थात भाग्य ये दुर्बल के लिए घातक होता है। हमें अपने बच्चों को भेड़ का बच्चा नहीं बनाना है, हमें अपने बच्चों को शेर बनाना है। मेरा यही संदेश है। अगर शेर बनाओगे तो तुम्हारे बच्चों की बलि नहीं चढ़ेगी, और अगर तुमने अपने बच्चों को भेड़ बनाया तो वो दूसरों के खाने के काम आएंगे। अपने परिवारों को मजबूत करिए। बस मेरा यही संदेश है, इसके सिवा कोई संदेश नहीं। एक संदेश हिंदुओं को देना चाहता हूँ, विजय मिले या वीर गति, सब महादेव के नाम, जीते जी रण छोड़ के जाना, वीरों का नहीं काम।
तो ये वीडियो है दोस्तों। अभी मैं एक चीज़ इस पे पॉइंट बहुत रखना चाहूँगा। बहुत सारे जो सेकुलर मीडिया है वो नरसिंहानंद को ये कहता है कि ये हेट स्पीच देते हैं, ये मुसलमानों के अगेंस्ट में नफ़रत फैला रहे हैं, ये मुसलमानों को मारना चाह रहे हैं। लेकिन अभी मैंने देखा एक भी बार नरसिंहानंद ने ये नहीं कहा मुसलमानों को मारो, एक बार भी नहीं बोला। उसने ये कहा हिंदुओं मजबूत बनो, क्योंकि सामने वाला जो है वो आपके प्रति ये सोच रखता है। तो तो मुझे लगता है नरसिंहानंद जो है वो ऑफेंसिव नहीं है। जो सेकुलर मीडिया इनको ऑफेंसिव दिखा रहा है वो गलत दिखा रहा है। ये डिफेंसिव मोड में बता रहे हैं। एक डिफेंस होता है, एक होता है ऑफेंस, अटैकिंग मोड। तो ये अटैकिंग मोड में नहीं है। दूसरा, इनके पास ना तो कोई हथियार है। ये मतलब एक साधु हैं जो ये सच सच जान चुके हैं, इनको पता है कि ये सच होने वाला है, क्योंकि हिस्ट्री में भी यही चीज़ें हुई हैं। आपने देखा था, जो आप मगर मुगल इतिहास पढ़ोगे या पुराना पढ़ोगे तो आपको ये पता है सत्रह सत्रह बार मोहम्मद गौरी आया था, सोमनाथ के मंदिर को कितनी बार लूटा गया, बार बार आके मंदिरों को ही तोड़ा गया, पाँच हज़ार से ज़्यादा मंदिर तोड़े गए। तो अब जब किसी बंदे को सच्चाई का पता चल जाता है तो वो क्या करता है, डिफेंसिव मोड में आ जाता है। वो डिफेंसिव में आएगा, ऑफेंसिव में नहीं आएगा। वो आत्मरक्षा करेगा ना सबसे पहले। अगर आपके घर में अगर कोई चीज़ होती है तो आपको पता चलता है कि यार ये गलत होने पर, तो आप क्या करोगे, डंडा लेके खड़े हो जाओगे ना कि जैसे ही कोई आएगा मैं डंडा मार दूंगा। उसको बोलते हैं डिफेंसिव मोड। तो सेकुलर हो, ये ध्यान से समझ लो इस चीज़ को, ये डिफेंसिव मोड है। हिंदू कभी भी ऑफेंसिव नहीं हुआ है, हिंदू हमेशा डिफेंसिव मोड होता है। इस चीज़ को दिमाग में घुसा लो अपने में। और ये जो नकली सेकुलर बने पड़े हैं जो इनका सपोर्ट कर रहे हैं, इनका सपोर्ट मत करो। मैं ये नहीं कह रहा नफरत करो, किसी से नफरत नहीं करनी है, लेकिन उन्हें सच तो बताना है। सच बोलने की हिम्मत भी होनी चाहिए। अगर आपके अंदर सच बोलने की हिम्मत नहीं है तो आप बदलाव नहीं ला सकते। और हम तो मानवता के रक्षक हैं, तो हमें तो मानवता के प्रति ही काम करना है। किसी के पास किसी के साथ भी अन्याय नहीं होना चाहिए, हमेशा उस चीज़ को ध्यान रखो। और अगर कोई अन्याय कर रहा है तो उसके अगेंस्ट में आवाज़ उठाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसी के साथ वीडियो को समाप्त करता हूँ। वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए और अपनी राय अपने सजेशन कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। जय हिंद, वंदे मातरम।